घरेलू बाजार भाव बढ़ने से मक्का के निर्यात में आई भारी गिरावट। दरअसल उत्पादन घटने और एथेनॉल, पोल्ट्री फ़ीड, स्टार्च निर्माण उद्योग में भारी मांग रहने से मक्का का घरेलू बाजार काफ़ी ऊँचा हो गया है, जिसके चलते निर्यात शिपमेंट पर गंभीर प्रतिकूल असर पड़ रहा है। भारत से निर्यात प्रभावित होने का फायदा फ़िलहाल पाकिस्तान उठा रहा है और वहाँ से इस मोटे अनाज का अच्छा शिपमेंट होने के संकेत मिल रहे हैं। दक्षिण पूर्व एशिया के जिन देशों में पहले भारतीय मक्का की भारी मांग रहती थी, वहाँ अब पाकिस्तान का माल पहुँचने लगा है। भारत में मक्का का दाम बढ़कर वैश्विक बाजार भाव से ऊपर पहुँच गया है, जिससे इसकी निर्यात मांग सुस्त पड़ गई है। वहीं केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने 2023-24 के संपूर्ण मार्केटिंग सीजन के दौरान मक्का का घरेलू उत्पादन घटाकर 324 लाख सत्तर हजार टन पर सिमट जाने का अनुमान लगाया है, जो 2022-23 सीजन के उत्पादन तीन सौ तिरपन लाख साठ हजार टन से काफ़ी कम है। इस बार खरीफ के साथ साथ रबी सीजन में भी उत्पादन घटने की संभावना व्यक्त की गई है। दरअसल एथेनॉल निर्माण में गन्ना के सीमित उपयोग की अनुमति दिए जाने के कारण मक्का की मांग तेजी से बढ़ने लगी और इसी तरह उत्पादन में गिरावट तथा कीमतों में आगे और बढ़ोतरी की आशंका को देखते हुए पशु आहार, पोल्ट्री फीड और स्टार्च के निर्माता भी जल्दी जल्दी मक्का की खरीद करके इसका स्टॉक बनाने का प्रयास कर रहे हैं। दरअसल भारतीय मक्का वैश्विक बाजार से बाहर हो गया है क्योंकि इसके मूल्य की कंपटीशन क्षमता समाप्त हो गई है। उत्पादक मंडियों में मक्का का दाम इक्कीस सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल और करीब 260 डॉलर प्रति टन चल रहा है, जो अन्य निर्यातक देशों की तुलना में काफ़ी ऊपर है। वहीं पाकिस्तान का मक्का 240 से 250 डॉलर प्रति टन पर उपलब्ध है, जबकि भारतीय मक्के का निर्यात ऑफर उछलकर 300 डॉलर प्रति टन के करीब पहुँच गया है। घरेलू बाजार में मक्का का भार भारतीय औसत मूल्य पिछले दिनों इक्कीस सौ बत्तीस रुपये प्रति क्विंटल दर्ज किया गया था, जो पिछले सब वर्ष की समान अवधि में दो हज़ार उनतालीस रुपये प्रति क्विंटल था। दरअसल मक्का का भाव घटकर अर्जेंटीना में एक सौ अट्ठासी डॉलर प्रति टन, अमेरिका में एक सौ नवासी डॉलर तो ब्राज़ील में एक सौ इक्यानवे डॉलर प्रति टन फ्री ऑन बोर्ड रह गया है। Bureau report, market times TV.